ओम शान्ति आज का वर्दान है साद्रों को निरलेप वा न्यारे बन कारे में लगाने वाले बेहत के विरागी भव चिंतन करेंगे मैं आत्मा बेहत की विरागी हो मुझे इस देह से भी कोई लगाव नहीं है मुझे आत्मा को अपनी गुण वशेष्टाउं से भी कोई लगाव नहीं है मुझे किसी भी देहधारी से बिलकुल लगाव नहीं है मैं बेहत के विरागी आत्मा मुझे साधनों की सुक से भी कोई लगाव नहीं मिले तो भी अच्छा ना मिले तो भी अच्छा मेरी खुशी मेरा सुक उसका अधार साधर नहीं है मैं बेहत की विरागी आत्मा मुझे धन से पदार्तों से वस्तों से भी कोई लगाव नहीं है मेरे दिल का तो एक ही संकल्प है मेरा तो एक श्यु बाबा दूसरा न कोई मेरे दिल का सच्छा सने है सिर्फ एक पाबा से है और सभी आत्मों की प्रति मेरे मन में शुब भावनाए हैं सभी परमात्म संतान हैं बहुत अच्छे हैं बहुत स्रेश्ट हैं अब मैं बेहत की विरागी आत्मा अपने सन्मुक बाबा को बुलाती हूं आओ हे बरमधाम के निवासी बाबा आज आप नेचे आजाओ मेरे बुलावे पर बाबा मेरे सन्मुक खा गए और मैं आत्मा जैसे बाबा मी समा गई बाबा से कहती हूं बाबा आज मैं आत्मा सारे संसार को आपके साथ मिलकर शक्ति और प्रेम की शक्ति शाले किरने प्रदान करना चाहती हूं तो मैं और बाबा एक सूर्य समान लाइट और माइट हो गए हैं और सारे संसार को सर्व शक्तियों की लाइट से भर दिया। विजलाज कीजिए सामने गलोव है। मैं बाबा के साथ कमभाई दूँ और गलोव के ओपर सर्व शक्तियां लाइट के रोप में पढ़ती जा रही हैं। जैसे सारा गलोव सर्व शक्तियों की बरसात के नीचे नहा रहा हो। थोड़ा समय के लिए तो ये सारी आत्में अपने दुख दर्द भूल गई। प्रेम शानती और शक्ति का अनुभव करने लगे। सारी संसार का वाई बंडल बदल क्या। शुक्रिया मेरी प्राणेश्वर बाबा आपका यहां आने के लिए और इतना सुन्दर अनुभव कराने के लिए शुक्रिया है। ओम शाति झाल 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 झाल